नमस्कार, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। कल के वीडियो में हमने पढ़ा कि हिरण्यकश्यपु का के समय से ही, हिरण्यकश्यपु के साथ ही असुर शब्द प्रसिद्ध हुआ, विख्यात हुआ दूसरों को कष्ट देने के अर्थ में। उससे पहले असुर केवल शक्तिशाली अर्थ में प्रयुक्त होता था, लेकिन वास्तव में राक्षस अर्थ में असुर शब्द का प्रयोग हिरण्यकश्यपु के साथ ही प्रारंभ हुआ था। हिरण्यकश्यपु ने ही संपूर्ण देवलोक में, स्वर्गलोक में आतंक मचा रखा था। सारे देवता भी उससे भयभीत थे और उस हिरण्यकश्यपु ने चारों दिक्पालों से भी अधिक राज्य लक्ष्मी अर्जित कर ली थी, ऐसा हमने वर्णन पढ़ा है। यहाँ पैंतालीसवें श्लोक से हम आज व्याख्या प्रारंभ कर रहे हैं। पैंतालीसवें श्लोक में बताया गया है कि हिरण्यकश्यपु के डर से देवताओं ने युद्ध के लिए सजग रहने के समस्त साधन तैयार कर लिए थे। पुराणी दुर्गाणी निशातम आयुधम बलानि शूराणि गणाश्च कंचुकाः स्वरूप शोभा एक फलानि नाकिनाम गणैः यम आशंक्य तदादि चक्रे। नाकीनाम गणैः, नाक मतलब स्वर्गलोक में रहने वाले, नाकीनाम मतलब देवता, गणै समूह, देवताओं के समूहों के द्वारा यम आशंक्य, जिस हिरण्यकश्यपु की आशंका करके, अर्थात जिस हिरण्यकश्यपु को बाधक समझकर तदादि उस समय से ही, जब से वो आतंक मचाने लगा था देवलोक में, और जैसे ही हिरण्यकश्यपु का भय डर सब देवताओं में व्याप्त हो गया था, तभी से उस समय से ही स्वरूप शोभा एक फलानी, स्वरूप शोभा बाहरी शोभा या सौंदर्य ही जिनका एकमात्र फल था, प्रयोजन था, अर्थात बाहरी शोभा से युक्त सौंदर्य से युक्त पुराणी, पुराणी अर्थात नगरों को दुर्गाणी चक्रीरे, दुर्गाणी यानी अभेद्य, दुर्भेद्य, दुर्गम, दुर्ग बना दिया। और निशातम आयुधम, आयुधम अस्त्र शस्त्रों को निशातम तीक्ष्ण कर दिया, चक्रीरे सबके ही साथ जुड़ जाएगा। बलानी शूराणी, सेनाओं को शूरवीर बना दिया, साहसी पराक्रमी बना दिया। गणाश्च कंचुकाहा, और कंचुकाहा कवचों को गना, गना मतलब दुर्भेद्य और सुदृढ़ बना दिया। तात्पर्य यह है कि हिरण्यकश्यपु के भय से देवताओं ने अपने सभी साधनों को युद्ध के योग्य बनाकर सावधानी और सतर्कता से रहना प्रारंभ किया। जो सुंदर नगर थे स्वर्गलोक में, उन नगरों को उन्होंने खाई, परकोटा आदि से सुसज्जित करके दुर्गम और अभेद्य बना दिया। अपने अस्त्र शस्त्रों को तैयार करके रख लिया, तीखा कर दिया, तीक्ष्ण बना दिया। अपनी सेनाओं को भी अत्यंत शूरवीर, वीर पराक्रमी बना दिया और अपने जो कवच है उनको भी अत्यंत सुदृढ़ और दुर्भेद्य बना दिया और अपनी हिरण्यकश्यपु से रक्षा के लिए हर संभव उन्होंने प्रयास किया। तो इससे स्पष्ट होता है कि हिरण्यकश्यपु का भय देवों में भी अत्यधिक व्याप्त था। अब अगला श्लोक देखिए। ससंचरिष्णु भुवन अंतरेषु याम यद यदृच्छया अशिश्रियत आश्रयः श्रियः अकारी तस्यैः मुकुट उपस्खलत करैः त्रिसंध्यं त्रिदशैः दिशि नमः। यहाँ भी महाकवि माघ ने देवताओं के भय का ही वर्णन किया है। हिरण्यकश्यपु से देवता इतने अधिक भयभीत थे कि हिरण्यकश्यपु जब तीनों लोकों में विचरण करता था तो जिस दिशा में वो जाता था, देवता उसी दिशा को नमन करते थे। संचरिष्णु संचरिष्णु भ्रमण करने वाला, घूमने वाला, भुवन अंतरेशु तीनों लोकों के बीच में, तीनों लोकों के मध्य में विचरण करने वाला सह आश्रय श्रिय श्रिय आश्रय श्रिय राजलक्ष्मी का आश्रय, आश्रयभूत शरण स्थल अर्थात राजलक्ष्मी संपन्न, लक्ष्मी संपन्न, वैभव संपन्न, स व हिरण्यकश्यपु यदृच्छया अपनी इच्छा अनुसार स्वेच्छा से अशिश्रियत याम जिस दिशा का आश्रय लेता था, जिस दिशा में जाता था, तस्यै दिशः उस दिशा में मुकुट उपस्खलत, मुकुट मुकुटों पर स्खलत मतलब कांपते हुए करेह हाथों को रखकर त्रिसंध्यम तीनों संध्याओं में त्रिदशैः त्रिदशैः देवता लोग स्वर्ग लोक में रहने वाले अर्थात देवता लोग नमः अकारी नमस्कार करते थे। तात्पर्य यह है कि जिस भी दिशा में हिरण्यकश्यपु जाता था तो जब देवता लोग तीनों संध्याओं में प्रातः, मध्याह्नकालीन और सायकालीन तीनों संध्याओं में जब नमस्कार करते थे तो तीनों संध्याओं में नमस्कार करने का एक नियम होता था कि प्रातः जब संध्या नमन करते थे, प्रातःकालीन संध्या वंदना करते थे तो पूर्व दिशा की ओर मुख करके किया करते थे, मध्याह्नकालीन संध्या वंदन वो उत्तर दिशा की ओर, सायकालिक संध्या वंदन जो है वो पश्चिम दिशा की ओर मुख करके करते थे। लेकिन हिरण्यकश्यपु का इतना आतंक और भय व्याप्त था कि देवताओं ने भी नियमों का उल्लंघन करना प्रारंभ कर दिया और जिस दिशा में हिरण्यकश्यपु होता था, चाहे वो कोई सी भी दिशा हो, उसी दिशा में वो संध्या वंदन करते थे। और मुकुटों पर भी जब सर झुकाकर वो नमन करते थे तो उनके हाथ कंपायमान हो जाते थे, कांप जाते थे हिरण्यकश्यपु के भय से। तो यहाँ भी हिरण्यकश्यपु के देवताओं में अत्यधिक भय का ही कवि ने चित्रण किया है, प्रतिपादन किया है। देवता लोग भी हिरण्यकश्यपु के पराक्रम से भयभीत रहते थे और उसके प्रति नतमस्तक थे। अगला श्लोक देखिए। सटा छटा भिन्न गणेन विव्रता नृसिंह सेहिम अतनुम तनुम त्वया समुग्ध कांता कांता स्तन संग भंगुरैः उरोविदारम प्रतिचस्करे नखैः। यहाँ नारद जी नृसिंह अवतार द्वारी श्री कृष्ण के द्वारा किस प्रकार से हिरण्यकश्यप का वध किया गया उसका वर्णन करते हैं। नृसिंह, हे नृसिंह अवतार धारण करने वाले भगवान कृष्ण, अतनुम सेहिम, अतनु का अर्थ है विशाल, विस्तृत, विशाल काय सेहिम सिंह के तनुम, तनु मतलब शरीर, शरीर को विभ्रता, क्षत्रिय प्रत्यय है यहाँ, विभ्रता धारण करते हुए सटा छटा भिन्न गणेन, सटा केसर समूह, छटा यानी समूह, तो सटा छटा केसर समूह से भिन्न गणेन, गणेन भिन्न, गणेन बादलों को भिन्न तितर बितर करने वाले, छितराने वाले, छिन्न भिन्न करने वाले, त्वया आपके द्वारा या आपने, मुग्धा कांता स्तन संग भंगुरे, मुग्धा कोमल, रमणी, कांता मतलब रमणी, तो कांता या मुग्धा कांता है कोमल रमणी की स्तन संग भंगुरी वक्षस्थल के स्पर्श से भंगुरित होने वाले, टूटने वाले नखे नखों के द्वारा, अर्थात अत्यंत कोमल नाखूनों के द्वारा स उस हिरण्यकश्यपु के उरोविदारम वक्षस्थल को फाड़ कर उसे प्रतिचस्करे मार डाला था। तो यहाँ कवि का कहने का यह तात्पर्य है, नारद जी के कहने का यह अभिप्राय है कि नृसिंह अवतार धारण करके श्री कृष्ण ने हिरण्यकश्यपु जो अत्यधिक मजबूत कदकाठी का था, सुदृढ़ वक्षस्थल वाला था, तो उसके मजबूत और सुदृढ़ वक्षस्थल को श्री कृष्ण ने अपने कोमल नाखूनों से विदारित कर दिया था, फाड़ डाला था। तो ऐसा कार्य भी बड़ी सहजता से ही भगवान श्री कृष्ण ने कर दिया था। तो भगवान श्री कृष्ण के लिए कोई भी कार्य असाध्य नहीं है, दुरूह से दुरूह कार्य भी वो बड़ी सहजता से कर लेते हैं। ये नारद जी जानते थे, इसीलिए श्री कृष्ण की अतुलनीय पराक्रम, अद्वितीय शौर्य का स्मरण कराते हुए नारद जी ने यहाँ भगवान श्री कृष्ण को नृसिंह अवतार में हिरण्यकश्यपु के वध की यहाँ चर्चा की, वध का प्रसंग यहाँ उठाया है। तो एक तरह से ये भूमिका ही बांध रहे हैं कि उनको आगे जाकर शिशुपाल का वध करना है। आज के लिए बस इतना ही। प्रिय विद्यार्थियों, इस चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब अवश्य कीजिए और इस वीडियो को लाइक अवश्य कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।